एक बार फिर एलोसी पर पाकिस्तान की ओर से की गई गोली बारी में जमुई का एक लाल शहिद हो गया जमुई जिले के नकसल प्रभावित क्षेत्र खेरा प्रखंड के लंगडी टाण गाउं का रहने वाला शहीद सुनिल कुमार मुर्मु जम्मु कश्मीर के तंगधार में बीएसेफ के जवान के रूप में तैनाथ था और साल दोहजार तेहरा में बीएसेफ में भरती हुआ था वहीं जब शहीद का शव पूरे सम्मान के साथ उनके निवास लंगडी टाण पहुँचा जहां शव के पहुँचते ही लोगों ने भारत माता की जै और पाकिस्तान मुर्दाबाद के नारे लगाए वहीं शहीद जवान के शव को गाउं में जवानों ने पूरे सम्मान के साथ शद्ध हंजली दी पंजाब के सिरी टीवी के लिए जमुई से ब्रिज मोहन भगत की रिपोर्ट